जिस इंसान ने आज तक कोई भी गलती नहीं की है, उस इंसान ने आज तक कुछ भी नया करने का ट्राई ही नहीं किया है। ऐसा ही कुछ मानते थे दुनिया के सबसे महान साइंटिस्ट एलबर्ट आइंस्टेन। 14 मार्च 1889 जर्मनी के उल्म शहर में एक यहुदी परिवार में पैदा हुए थे सर एलबर्ट आइंस्टेन। उनके पैदा होने के बाद डॉक्टर्स ने नोटिस किया कि उनका सर नॉर्मल बच्चों के मुकाबले काफी बड़ा था और वो एक एबनॉर्मल बच्चे के रूप में जन्मे थे। इसके बावजुद भी उनका दिमाग इतना तेज था कि आज तक कोई भी उनका मुकाबला नहीं कर पाया। दरसल जब एलबर्ट आइंस्टेन का जन्म हुआ था तब उनका सर किसी भी नॉर्मल बच्चे से ज़्यादा बड़ा था। नॉर्मली बच्चे एक या दो साल की उम्र में बात करना सीख जाते हैं लेकिन आइंस्टेन चार साल की उम्र तक बिल्कुल भी बात नहीं कर पाते थे। मगर एक दिन जब वो अपने माता पिता के साथ रात के खाने पर बैटे थे तो अचानक आइंस्टेन ने कहा सूप बहुती गर्म है। अपने बेटे को इस तरह एकदम साब बोलता सुन उनके पैरेंट्स हैरान हो गए और खुश भी हुए। लेकिन बाद में जब उनसे प जैसे कि एलबर्ट आइंस्टेन को डेट्स और फोन नमबर याद रखने में प्रॉब्लिम होती थी। यहां तक कि उन्हें खुद का टेलीफोन नमबर भी याद नहीं रहता था। एक बर उनके एक सहकर्मी ने उनसे उनका फोन नमबर मांगा तो आइंस्टेन उनके पास में ढूनने से मिल जाती है। आइंस्टेन कभी भी जूतों के अंदर मोजे नहीं पहनते थे क्यूंकि उनकी टांगों की उंगलिया इतनी बड़ी थी कि बचपन में हमेशा टांगों की उंगलियों की वज़े से मोजे में छेध हो जाते थे। इसलिए उन्होंने मोजा पह लेकिन आपको ये जानकर हैरानी होगी कि आइंस्टेन हमेशा से इतने बुद्धिमान नहीं थे बलकि वो बचपन में पढ़ाई में बहुत ही कमजोर थे। इसलिए बचपन में उनकी गिंती बेवकूव बच्चों में की जाते थी। उनकी कुछ हरकतों की वज़े से उन् रूची नहीं थी। हाला कि इसके बावजूद भी उन्होंने दुनिया के सामने साइंस की कई ऐसी थीजिस पेस की जिसके बिना आज भी साइंस कमजोर है। और यही बज़ा है कि उनका दिमाग आज भी चर्चा का विशय बना हुआ है। और वो वादा करते हैं कि वो आइंस्टेंड के दिमाग पर रिसर्च जरूर करेंगे ताकि आने वाले समय में इससे साइंस और साइंटिश दोनों को ही कुछ फाइदा हो सके। लेकिन रिसर्च के लिए परमिशन ना मिलने के कारण डॉक्टर हार्वे ने आइंस्टेंड क दिमाग को एक जार के अंदर बेस्मेंड में कैद रखा। बाद में आइंस्टेंड के बेटे हैंस अलबर्ट आइंस्टेंड के अनुमति के बाद डॉक्टर हार्वे ने आइंस्टेंड के दिमाग पर रिसर्च करना शुरू किया। दिया, ताकि वो अच्छे से देख सके कि आखिर आइंस्टेंड के दिमाग में ऐसा क्या था जो बाकी आम इंसानों में नहीं था और उसके बाद डॉक्टर हार्वे ने आइंस्टेंड के ब्रेंड टिशूस के हजार माइक्रोस्कोपिक स्लाइड्स बनाए जिससे आइंस्टेंड के दिमागी अच्छी तरह से जाच हो सके रिसर्च के दोरान ये पाया गया कि आइंस्टेंड के ब्रेन में आम इंसानों से ज्यादा सेल्स थी आइंस्टेंड के दिमाग का सेरिब्रल कॉर्टेक्स नाम का हिस्सा एक आम इंसान के दिमाग के मुकाबले काफी अलग था दरसल ये cerebral cortex दिमाग का एक जरूरी हिस्सा होता है जो सबसे जटिल दिमागी प्रोसेस के लिए main factor होता है और यही ऐसा हिस्सा होता है जो अजीबो गरीब तरीकों से विकसित होता है और साइंटिस्टों का मानना है कि यही वज़य थी कि उनका दिमाग बहुती असाधारान सोचता था जब साइंटिस्टों ने आइंस्टेन के ब्रेन को फर्दर एक्जामिन करना शुरू किया तो वो बिल्कुल हैरान रहे गए कि उनके ब्रेन में wrinkle parietal operaculum missing है जिसके कारण उनके ब्रेन की parietal lobe का size नॉर्मल ब्रेन से 20 प्रतिशत ज्यादा बड़ा था साइंटिस्टों का कहना है कि यही वज़य है कि आइंस्टेन की mathematical skill और चीजों को imagine करने की power नॉर्मल ब्रेन से ज्यादा थी और उनके दिमाग में neurons की density 17 प्रतिशत ज्यादा थी जिस वज़य से आइंस्टेन को ज्यादा brain part मिलती थी साइंटिस्ट के मुताबिक इसी वज़य से आइंस्टेन का concentration और दूर दर्शिता और उसे कई ज्यादा था साइंटिस्ट कहते हैं कि आइंस्टेन के brain में ज्यादा fault थी जो उनकी intelligence का और एक कारण था आइंस्टेन का दिमाग 46 टुकडे के रूप में अमेरिका के फिलाडेलफिया शहर के मटर म्यूजर में प्रिजर्व किया गया है दोस्तो आज साइंस ने कितनी तरक्की कर ली है लेकिन इसके बावजूत आज भी आइंस्टेन के दिमाग और intelligence एक पहली बनी हुई है लेकिन साइंस्टिष्टों को आशा है कि फ्यूचर में किसी बेहतरिन टेकनीक के जरिए आइंस्टेन के दिमाग को और भी बेहतर तरीके से जानने में कामिया भी हासिल होगी डॉक्टर थॉमस ने आइंस्टेन के दिमाग के साथ जो कुछ भी किया क्या वो सही था या गलत इस बारे में आपकी राय हमें कमेंट में जरूर बताएं दोस्तो आज के लिए बस इतना ही आशा करते हैं आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में ऐसे ही किसी मज़़दार विशय के साथ अगर आप ऐसे या वीडियो देखना चाहते हों तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन आउन कर दें तक कि जब भी कोई नवा वीडियो आए आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कमेंट और ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें तो मिलते हैं आपके साथ अगले वीडियो में तब तक के लिए शुक्रिया